यह वेबिनार आप सभी को मालूम है कि यह यॉनिवर्सल सिंबल्स के उपर हमने यह वेबिनार बनाया है जहां पर हम हंड्रेट सिंबल्स के उपर काम करेंगे हंड्रेट पावर्फुल सिंबल्स आप में से जादाता लोगों ने रेकी सीखा हुआ और जादाता लोगों ने कुछ और मडायलिटी सीखी हुए हुँगी तभी आप लोग यहां पर आए क्योंकि यह जो वेबिनार है यह जो क्लास्स हैं यह सिर्फ उनहीं लोगों के लिए हैं जो लोग मास्टर्स हैं या फिर जो लोग मास्टर्स अगर इस को करते हैं तो मास्टर्स के लिए केवल वो हीलिंग कर सकते हैं वो किसी को सिखा नहीं सकते किसी का शक्तिपात नहीं करते हैं अगर वो शक्तिपात करना चाहते हैं तो उनको Grand Mastership करने पड़े जो हमारे जिसको हम बोट है Teachership और अगर वो Teachership है है और रड़ी टीचर है पढ़ाते हैं students को तो वो लोग इसको सीख सकते हैं बड़े ही आराम से और बड़े ही आराम से वो लोगों को शक्तिपाद दे सकते हैं खीक है तो दोनों category में अगर आप Masters है या कोई आप Grand Masters है आप दोनों उसमें इसको सीख सकते हैं सिर्फ वर कितना है कि अगर आप Master है तो आप सिर्फ उसको Healing के लिए यूज कर सकते हैं ठीक है तो आप लोगों में से बहुत सारे लोग Reiki से Relator जितने भी कोई हैं वो मैं यहां पर करवाती हूँ प्लस मैं Angel Therapy यहां पर सिखाती हूँ इसके लावा और भी Modalities पर काम करती हूँ लेकिन इस प्लैटफॉर्म पर मैं आज रेकी Grand Master काम करती हूँ इसलिए मैं यहां पर Reiki सिखाती हूँ और Reiki के साथ मैं बहुत क्लोज हूँ तो मैरे Reiki से ज़ादा मेरी शब्दों में उसका वर्णल थोड़ा सा ज़ादा हूँ ठीक है? बाकी सब Modalities भी अपनी जगे पर Important हैं अपनी जगे पर हर Modality का अपना एक काम है अपना एक Positive काम है सभी Modalities हमको उस परमात्मा के साथ जोते हैं हमको वो Spiritual Life में आगे बढ़ाते हैं ठीक है? चले, अब हम हमारी क्लास को स्टार्ट करते हैं यहाँ पर हम सभी लोग आज जो जुड़े हैं आज जो यह वेबिनार है यह Universal Symbols का है जिसके अंदर हमारे 100 Symbols होते हैं 100 Symbols के साथ आप लोगों को शक्तिपाद दिया जाएगा आप लोगों को Attunement दिया जाएगा हर एक-एक Symbols की अपनी एक मर्यादा है अपनी एक Power है जैसा मैं हमेशा बोटी हूँ कि हर Symbols को साड़े-चार लाख मंतरा की Power होती है हर एक-एक Symbols के अंदर लेकिन जो यहाँ पर हम लोग Symbols सीखेंगे यह बहुत ज़्यादा Powerful Symbols है इनको आप ऐसे ही इस्तमाल नहीं कर सकते है डारेक्ट इस्तमाल नहीं कर सकते है अगर आपके पास कोई भी पेशेंट जब आपके पास आता है तो पहले आपको उसको Balance करना है उसके बाद आपने इन Symbols को Use करना है अगर आपको लगता है कि यह Symbols की आवशक्ता है उसे इस्तमाल करने के लिए तभी आपको यह Symbols का इस्तमाल करना है Otherwise आपको यह Symbols को तब तक यूज नहीं करना है जब तक यह आपको ऐसा महसूस नहीं होता कि इसकी आवश्यक्ता है जैसा मैंने बोला क्योंकि ये एक powerful symbols है जैसा कि हम रेकी में हमारे पास दो symbols होते हैं एक होता है हमारा powerful symbol हम जिसको बोलते हैं चौकुरे और एक होता है हमारा master symbol डाइकुनिय the addictive healers क्या करते हैं कि वो सभी symbols को एक साथ डाल कर healing कर देते हैं जहां पर उसकी जरुवत है या फिर नहीं है ठीक है अगर आप normal कर रहे हैं तो कोई ऐसे कभी नुकसान नहीं होता है लेकिन कभी कभी symbols में इतनी high power होती है कि वो आप लोगों को नुकसान भी दे सकती है कभी कभी जो लोग करते हैं उनको भी जिनकी उपर हम करते हैं उनको भी तो इसली इस चीज़ करते जाएंगे आपको इन चीजों की knowledge होती है आफी भी यूस करेंगे तो उसको आपको negative असर में दगा, नहीं लेगेटिव असर एकदम से नहीं आता है क्योंकि ये कोई आपका तंत्र विद्या नहीं है ये एका की पॉजिटिव ये आपका पॉजिटिव हीलिंग है इसके अंदर किसी भी तरह की कोई ब्लाक मैजिक वाला केस नहीं है कि आपको कोई डरने की जरूरत है कोई धुबराने की जरूरत है लेकिन आपको खुद से मालूम चल जाएगा कि थोड़ा सा भी 19-20 का आपको डिफरेंस पता चलेगा कि यहां पर आपको इस चीज़ को इस चीज़ को इसके लिए आपको सिंबल्स के साथ अपना कनेक्शन बनाना जरूरी है इसके लिए आपकी प्राक्टिस जादा होनी जरूरी है तो जो लोग जादा प्राक्टिस कर सकते हैं वो ही इन चीज़ों को आगे अपने जीवन में उतार सकते हैं अपनी हीलिंग कर सकते हैं साथ में दूसरों की हीलिंग भी कर सकते हैं इन सिंबल्स को अगर आप सीखते हैं तो इन सिंबल्स को आपको रो साथ connection बन सके या फिर आप उनको लिख कर अपने सबकॉंशन माइड में लेकर आएंगे ताकि आपका उसके साथ connection बन सके रोज इनको नहीं करना है क्योंकि ये बहुत है हेवी powerful symbols हैं तो इनको daily करने की ज़रूवत नहीं है जैसे हम और modalities के अंदर regular practice करते हैं जैसे हम प्रेकी के अंदर 24 body parts की practice करते हैं अपने 7 चक्रास की practice करते हैं 21 दिन कम से कम 21 दिन से लेकर 3 महीने तक मैं बोलती हूं कि आप लोग practice करें क्योंकि हमारे teachers ने हमको यही बोला था कि आप 3 महीने तक practice करें तो वही चीज मैं आप लोगो को भी सिखाती हूं बैट normally आप ज़्यादा तरद सभी लोग बोलते हैं कि 21 दिन कम से कम करें तो आप 21 दिन से 3 महीने वो आपके उपर हैं 21 दिन तो कम से कम आपको करनी ही है आपको जब लगता है कि आपको नीड है तो आप कर सकते हैं तीक है लेकिन इन लिग। के साथ ऐसा कुछ नहीं है कि आपको एकके दिन की practice करनी है या तीन महीने की practice करनी इन की साथ आपको कुछ समय तक जब तक कि आपका connections नहीं बनता तब तक आपने इन symbols को थोड़ा सा meditate करना है एक एक मिनट का भी अगर आप meditate करेंगे तो भी वो चले ठीक है या फिर आप उनको लिखें paper के उपर red pen से उनको draw करेंगे उनको लिखें ये सिरफ इसलिए करवाती हूँ मैं ताकि आप लोगों का connection बने ताकि आप लोगों के subconscious mind में वो आए ताकि जब आप लोग बार-बार उन symbols को लिखेंगे बार-बार उन symbols के साथ meditate करेंगे तो आपके subconscious mind में तो वो symbol आएंगे ही और उन symbol के आने के सासर आप उनके work को भी समझ पाएंगे कि ये symbol को हमने कहां पर कैसे किस तरीके से इस्तमाल करना है क्योंकि अधिकतर लोगों जितने भी आप इतनी modalities लोग सीखते हैं अच्छी बात है उससे हमारी powers तो enhance होती ही है लेकिन जब इस्तमाल करने की बारी आती है जब use करना होता है तो अधिकतर लोग 2-3-4 symbols से उपर नहीं जाते हैं और उसकी वज़े सिर्फ इतनी ही होती है क्योंकि वो हमें practice नहीं होते हैं हमें याद नहीं रहते हैं और फिर जो हमें उस वक याद आता है हम वो कर लेते हैं तो practice करने का भी बहुत अच्छा तरीका यह है कि आप एक paper पे वो सारे symbols को draw करें उन symbols के नाम लिखें और एक एक line में symbols का work लिखें जितना भी आपने अब तक सीखा है और जब भी आपके पास कोई healing आती है आपको कोई healing करनी है तो आप अपनी वो book खोलें और उसमें से ढूड़े कि कौन सा जरूवत आपको इस symbol की है और उस हिसाब से आप उसको कर सकते हैं बनाते वक्त आपको थोड़ा सा समय जरूर लगीगा लेकिन उसके बाद आपके लिए पूरे जीवन के लिए वो आसान काम चाहिए तो इस तरीके से एक अपनी dairy को maintain करिएगा और जो लोग मेरे साथ यहाँ पर सीखेंगे उन लोगों से तो मैं dairy maintain करवाओंगी ही बाकि जो लोग नहीं सीखेंगे उन लोगों के लिए हैं कि वो एक dairy अपनी इस तरीके से अगर maintain करके अपना कारे को करते हैं तो उसमें उनको बहुत जादा सफल्टा मिलती है